चलिए आज बनाते हैं सिंपल, आसान और स्वादिष्ट palak wali dal. एक बार इस तरीके से palak wali dal ज़रूर बनाएं, यकीन मानिए सभी को काफ़ी पसंद आएंगी। हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए palak wali dal banana हम शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए एक बड़ा साइज़ का पतला पतला लंबा लंबा कटा हुआ प्याज लेना है, दो कटी हुई हरी मिर्च, एक बड़ा साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर, 100 ग्राम जितना पालक के पत्ते को एकदम बारीक काट लेना है। आधा चम्मच हमें लेना है बारीक कूटा हुआ लहसुन अदरक का पेस्ट भी ले सकते हैं। आधी कटोरी हमें लेना है massor dal, इसे हमें धो लेना है। आप कोई भी दाल ले सकते हैं। दाल धुल चुके हैं, अभी हमें गैस पे चढ़ा देना है कुकर को। इसमें डाल देना है 2 से 3 चम्मच जितना तेल। तेल गरम हो चुके हैं। आधी छोटी चम्मच हमें डाल देना है जीरा, एक तेज पत्ता, एक लाल मिर्च डाल देना है। थोड़ा सा हमें हींग डाल देना है, ये ऑप्शनल है, आप पसंद करते हैं तो डालें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। कटा हुआ प्याज डाल देना है। अभी हमें इसे चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है और थोड़े-थोड़े देर में चलाते हुए प्याज को हमें हल्का भून लेना है। इसे भूनने में लगभग 2.5 से 3 मिनट का समय लगेगा। थोड़े-थोड़े देर में हमें इसे चला लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं प्याज का कलर हल्का चेंज हो चुका है, इसमें हल्का गोल्डन कलर आ चुका है, ये भुन चुका है। इसमें कटा हुआ, कटी हुई हरी मिर्च डाल देना है, कूटा हुआ लहसुन अदरक डाल देना है। इन सबको हमें मिक्स कर लेना है, हल्का भून लेना है जिससे इसका जो कच्चापन का टेस्ट है वो समाप्त हो जाएंगे। हल्का भूनने के बाद इसमें डाल देना है कटा हुआ टमाटर को। टमाटर के डालते के साथ हमें इसमें डाल देना है नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर। अभी हमें इन सबको चलाते हुए भूनना है। इन सबको भूनने में लगभग 1 से 1.5 मिनट का समय लगेगा। इतने देर में मसाले अच्छे से भून जाएंगे। इसे भूनते हुए लगभग 1.5 मिनट हो चुके हैं। मसाले अच्छे से भून चुके हैं और टमाटर भी सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी हमें इसमें डाल देना है कटे हुए पालक को। इसे भी हमें हल्का भून लेना है जिससे पालक का जो कच्चापन का टेस्ट है वो समाप्त हो जाएगा और दाल खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगेंगे।
थोड़े थोड़े देर में हमें इसे चला लेना है। पालक को भूनते हुए लगभग दो मिनट हो चुके हैं, ये भून चुके हैं। इसमें धुले हुए हमें दाल को डाल देना है। इसे हमें मिक्स कर लेना है और अभी हमें इसमें डाल देना है पानी। उसी कटोरी से हमें इसमें चार कटोरी पानी डालना है। आधा कटोरी दाल के लिए मैं चार कटोरी पानी डाली हूँ। मसूर का दाल थोड़ा ज़्यादा फैलता है, अगर आप दूसरा दाल ले रहे होंगे तो पानी थोड़ा कम डालिएगा। अभी हमें इसे चला लेना है और इसे हमें दो से तीन विसिल आने तक पकाना है, क्योंकि मसूर का दाल काफ़ी जल्दी पक जाते हैं। कुकर का प्रेशर निकल चुका है। अभी हमें दाल को चेक कर लेना है। देख सकते हैं एकदम परफेक्ट गाढ़े हैं। इसी तरीके का हमें दाल चाहिए। अभी हमें इसमें डाल देना है एक चम्मच ऊपर से घी, जिससे टेस्ट इसका और ज़्यादा बढ़ जाएगा। आप इसे चावल, रोटी, पराठा के साथ सर्व करें, सभी को पसंद आएंगे। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.